Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम bankevra bhag 1 में संकलित एक लेख पढ़ेंगे और ये लेख है प्रफुल्ल दा एक नज़र और इसके लेखक कौन है तो डॉक्टर उमेश नंद तिवारी। प्रफुल्ल दा एक नज़र के लेखक कौन है? डॉक्टर उमेश नंद तिवारी। इस लेख में प्रफुल्ल कुमार राय जी के बारे में, जिन्हें कि प्रफुल्ल दा भी कहा जाता है, उनके बारे में बताया गया है। तो चलिए लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे और उसका हिंदी अनुवाद भी करेंगे। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आज हम अपने मन के एगो ऐसन आदमी कर बारे कुछ बताए कोशिश करत ही जे सही मायने में nagpuri और nagpuri साहित्य कर प्रेमी तो है हैं, संगे nagpuri साहित्य कर भारतेंदु कहल जा सकेना। आज हम अपने मन के यानी कि आज हम आप लोगों को, अपने मन यानी आप लोगों को, एगो यानी कि एक ऐसा आदमी के बारे में कुछ बताने का कोशिश कर रहे हैं जो सही मायने में nagpuri और nagpuri साहित्य का प्रेमी तो है ही है, यानी कि जो सही मायने में nagpuri और nagpuri साहित्य का प्रेमी तो है ही, संघे nagpuri साहित्य का भारतेंदु कहल जा सके ना। संघे है यानी कि साथ ही वो nagpuri साहित्य का भारतेंदु भी कहे जा सकते हैं, कहे जा सकते हैं या बहुत जगह इनको nagpuri साहित्य का भारतेंदु कहा जाता है। और ये प्रश्न भी पूछा जाता है nagpuri में कि nagpuri साहित्य का भारतेंदु किन्हें कहा जाता है, तो प्रफुल्ल कुमार राय जी को nagpuri साहित्य का भारतेंदु कहा जाता है। ये क्वेश्चन बनता है। nagpuri साहित्य के साहित्य का रूप देवे और उके अंधार से निकाल में वो जुट रहे। क्या nagpuri साहित्य को साहित्य का रूप देने में और nagpuri को अंधेरा से निकालने में वो जुट गए थे। वो आदमी का नाम है कि श्री प्रफुल्ल कुमार राय, जेके हमरे दुलार से प्रफुल्ल दा कहत रही। और उस आदमी का क्या नाम है? उस आदमी का नाम है प्रफुल्ल कुमार राय, जिन्हें हम दुलार से प्यार से प्रफुल्ल दा कहते थे। ढेर दिन से मन में ये बात रहे कि उनकर से उनकर बारे में कुछ जानूं, कुछ पूछूं। क्या कह रहे हैं लेखक कि बहुत दिन से मन में ये बात था कि उनके बारे में कुछ जाने और उनसे कुछ पूछे। प्रफुल्ल दा के देख के कोनो कहे बड़ा मुश्किल है। प्रफुल्ल दा को देख के कुछ भी कह पाना बहुत ही मुश्किल है। भला सुंदर के देख, भला समुंदर के देख के का लखे कहे पारब कि इकर में का है, कैसन कैसन मोती और रतन अपन तह में लुकाले है। क्या कह रहे हैं लेखक? भला समुंदर को देख के कैसे कोई कह सकता है कि इसके अंदर में क्या क्या है और इसके अंदर में कैसा कैसा मोती और रतन यह अपने तह में अपने अंदर में छिपाए हुए है, लुकाले है यानी कि छिपाए हुए है। दादा बाहरे से तो एकदम सीधा साधा सरल और सुभियार आदमी लखे दिसेला। और प्रफुल्ल कुमार दा बाहर से तो एकदम सीधा साधा सरल आदमी दिखते हैं।
चरका पाकल केस और सोचते सोचते बोले आदत। चरका पाकल यानी कि सफ़ेद पका हुआ केस यानी कि बाल, सफ़ेद पका हुआ बाल है और सोचते सोचते बोलने का उनका आदत है। मुंह में छुआ मन लखे भोलापन, निश्चल हंसी, कहियो कहियो साफा धोआ धोती और खलीता पिंधल तो कहियो कहियो छगड़ छापुड़ फुल पैंट और हाफ कमीज। उनका पहनावा के बारे में बता रहा है और उनके बारे में बता रहा है कि मुंह में छुआ मन लखे भोलापन, और उनका मुंह में चेहरा में क्या था, बच्चों के जैसा भोलापन था। निश्चल हंसी, वो एक निश्चल हंसी था जो कि बहुत ही सरल हंसी कह सकते हैं, जिसमें कोई कीना कपट या छल कपट नहीं हो, वैसा उनका हंसी था। कहियो कहियो साफा धोवा धोती और खलीता पिंधल, कभी कभी वो क्या करते थे, साफ सफ़ेद धोती पहनते थे और खलीता पहनते थे। तो कहियो कहियो छगड़ छापुड़ फुल पैंट और हाफ कमीज। छगड़ छापुड़ कहने का अर्थ होता है कि थोड़ा सा चौड़ा वाला जो फुल पैंट होता था पहले पहनते थे, उस तरह का फुल पैंट और हाफ कमीज पहनते थे। हाथ में एगो पुराना घड़ी, और उनके हाथ में क्या रहता था, एक पुराना घड़ी। देख के दादा का है कह कह सके मुश्किल, देख के दादा क्या है उसको कह पाना, उसका अंदाज़ा लगा पाना दादा को देख के ये बहुत ही मुश्किल काम था। मुदा दादा का है सेकर सेके nagpuri कर आदमी और नागपुर कर माटी जाना जाने ला। लेकिन दादा क्या थे इसको कौन जानता था, उसको नागपुर का आदमी और नागपुर कर माटी मिट्टी, यही दो ही लोग थे जो कि दादा को अच्छी तरह से जानते थे, जान सकते थे। खैर एक दिन हिम्मत करके उनकर घर चल गई। खैर एक दिन हिम्मत करके हम उनका घर चले गए। कहली दादा आज तो के अपन बारे में कुछ बताए खोवी। और क्या कहते हैं उनसे कि दादा आज आपको अपने बारे में कुछ बताना होगा। हम दादा से आओ जाओ में गोठियाए, काले की एक बरन से उनकर से घरवैया तय रिश्ता रहे। क्या कह रहे हैं लेखक कि हम दादा से आओ जाओ, ऐसा सम्मान में बोला जाता है, गोठियाला गोठियाला यानी कि बात करने लगा, आओ जाओ कह के बात करने लगा, क्योंकि उनसे एक बरन यानी कि प्रकार, उनसे एक प्रकार का घरवैया तय रिश्ता रहे, यानी कि एक प्रकार से घरेलू रिश्ता टाइप का था उनसे, इसलिए आओ जाओ से वो बात कर रहे थे। वैसे उमेर में तू हमर आबा दाखिल हैं, मुदा घर कर हिसाब से बड़ भाई का रिश्ता अपन होश संभराते जान ली। उम्र में क्या थे, क्या बोल रहे हैं कि वैसे उम्र में तो वो हमर आबा दाखिल है, यानी कि वैसे उम्र में तो वो मेरे पिताजी के जैसा है, दाखिल यानी कि के जैसा, तो उम्र में तो वो मेरे पिताजी के जैसा है, मुदा लेकिन, मुदा कहते हैं लेकिन, गांव घर कर हिसाब से बड़ भाई का रिश्ता अपन होश संभराते जान ली। लेकिन गांव घर के हिसाब से जब भी मैंने होश संभाला है तब से उनसे एक बड़े भाई का रिश्ता ही जाना है।
ओहो अपन निश्चल छुआ वाला हंसी हंसते दादा कहलें, का पूछबे रे हमर से, हम कोनो लाट साहेब बड़ आदमी है कि। वो अपना निश्चल और बच्चों वाला हंसी हंसते दादा क्या कहते हैं कि क्या पूछोगे रे हमसे, हम का कोनो लाट साहब हैं, हम क्या कोई लाट साहब हैं, बड़ा आदमी हैं, ऐसा बोले। जे ही से तोहरे कर आगुए में ही, हम जो है सो वो तुम्हारे आगे में ही है, जो है तुम्हारे सामने है। कुंचू काका हमर बाबूजी तो सब जानते हैं। क्या कह रहे हैं वो कि कुंचू काका, ये कुंचू काका किनको कहा जाता था? उमेश नंद तिवारी के पिताजी को। तो ये लेख लिखे हैं उमेश नंद तिवारी और वही गए थे प्रफुल्ल कुमार राय जी का घर। और कुंचू काका कौन है? तो उमेश नंद तिवारी के पिताजी है। तो क्या कर रहे हैं, कुंचू काका तो सब जानते हैं, यानी कि तुम्हारे पिताजी तो मेरे बारे में सब जानते ही हैं। कटिक आँख मुंद के थले फिर हमर बटे देख के कहलें, अच्छा पूछ। कटिक यानी कि थोड़ा सा, थोड़ा सा आंख बंद करके, मुंद यानी बंद करके, तले यानी कि उसके बाद थोड़ा सा आंख बंद किए, फिर उसके बाद हमारी तरफ देखे और कहते हैं अच्छा पूछ, अच्छा पूछो। हमर उनकर विशाल व्यक्तित्व कर चाड़े कटिक संकोच कर संगे पूछे शुरू कर ली। हम मतलब हम उनका विशाल व्यक्तित्व के सामने क्या किए, थोड़ा संकोच के साथ सवाल पूछना शुरू किए। हम उनके विशाल व्यक्तित्व के सामने थोड़ा कटिक यानी कि थोड़ा संकोच करते हुए पूछना शुरू किए। तनी देरी में संकोच उकर अपनैती कर चलते खत्म हो गया। और थोड़ी ही देर में क्या हुआ, मेरा जो संकोच था उनका अपनी अपनैती यानी कि उनका अपनापन के चलते मेरा संकोच क्या हुआ, थोड़ी ही देर में ख़त्म हो गया। वो बतालें 8 फरवरी 1926 ईस्वी के पहाड़ बगरू नाव कर गांव में उनकर माने प्रफुल्ल दा कर जन्म हो रहे हैं। तो प्रफुल्ल दा क्या बताते हैं अपने बारे में कि 8 फरवरी 1926 ईस्वी के पहाड़ बंगरू नाव कर गांव में उनकर माने यानी कि प्रफुल्ल दा का जन्म हुआ था। ये प्रश्न भी पूछता है कि प्रफुल्ल दा का जन्म कहाँ हुआ था और ऑप्शन ये पहाड़ बंगरू लिखा हुआ रहता है। ये प्रश्न पूछा गया है जेएसएससी में, ये इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि सीजीएल के लिए इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में कोई भी एग्जाम में पूछता है। तो 8 फरवरी 1926 को उनका जन्म कहाँ हुआ था? पहाड़ बंगरू नाव के गांव में प्रफुल्ल दा का जन्म हुआ था। उनकर पूज्य पिताजी का नाम रहे स्वर्गीय राम किशोर राय और माँ का नाम स्वर्गीय सुचित्रा बाला देवी। और उनके पूज्य पिताजी का क्या नाम था? स्वर्गीय राम किशोर राय और माँ का नाम क्या था? सुचित्रा बाला देवी। पहाड़ बंगरू रांची कर सिसई थाना में पड़ेला और ये पहाड़ बंगरू जो गांव था वो रांची का सिसई थाना में पड़ता था। वन पहाड़ कर कोरा में बसल एगो छोटा एकन गांव। वन यानी कि जंगल, पहाड़, जंगल और पहाड़ कर कोरा, कोरा यानी कि गोद में, जंगल और पहाड़ के गोद में बसा हुआ एक छोटा सा गांव था पहाड़ बंगरू।
सभे गांवक छुआ मन लखे दादा कर शुरू कर पढ़ाई लिखाई घरे में होलक। और बच्चों की तरह ही सभे छुआ मन यानी कि और बच्चों की तरह ही दादा का जो पढ़ाई लिखाई है घर में ही हुआ। पाछे दूसरा तीसरा और चौथा क्लास कर पढ़ाई भरनों में होलक। और पाछे यानी कि बाद में दूसरा तीसरा और चौथा क्लास का पढ़ाई भरनों में होलक, यानी कि भरनों एक जगह है। सितंबर 1934 ईस्वी में दादा रांची कर वर्नाकुलर मिडिल स्कूल में पढ़ाए लागल। फिर क्या हुआ, उन्नीस सौ सितंबर 1934 ईस्वी में दादा कहाँ रांची के वर्नाकुलर मिडिल स्कूल में पढ़ने लगे। 1938 ईस्वी में दादा स्पेशल सातवां में पढ़त रहें, मुदा इंग्लिश नहीं जाने चाड़े इनकर एक बछर बेकार हो गलक और उ सातवां क्लास उन्नीस सौ उनचालीस में पास कर लें। क्या हुआ, 1938 ईस्वी में दादा स्पेशल सातवां क्लास में पढ़ते थे, मुदा यानी कि लेकिन इंग्लिश नहीं जानने के कारण, चाड़े यानी कि कारण, इनका एक बछर बेकार यानी कि इनका एक वर्ष एक साल क्या हो गया, बेकार हो गया। और वो सातवां क्लास उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में पास किए। सन 1940 ईस्वी में दादा कर जिंदगी में बहुत दुख देवा साल रहे रहलक। सन 1940 ईस्वी जो था दादा का जिंदगी में बहुत ही दुख देवा यानी कि दुख देने वाला साल था। ई साल दादा टूअर हो गए। ये साल दादा क्या हो गए, टूअर हो गए, अनाथ हो गए। उनकर बाबूजी कर स्वर्गवास हो गलक और उनका पिताजी का क्या हो गया, स्वर्गवास हो गया, दुनिया को छोड़कर चले गए। बाप कर छाई हटे प्रभाव परिवार में पड़लक और पिताजी का छाया हटना उसका प्रभाव क्या हुआ, परिवार में पड़ने लगा। दैविक और आर्थिक विपत्ति के पड़लोहों उनकर लगन पढ़ाई बटले कमी नहीं होलक। दैविक यानी कि देवताओं के द्वारा किया गया, यानी कि जो उनके पिताजी का मृत्यु हुआ तो वो तो ईश्वर का, देवों का या भगवान का था विपत्ति दिया हुआ। और आर्थिक, घर में आर्थिक तंग, तंगी भी आ गया, तो दैविक और आर्थिक विपत्ति, विपत्ति यानी कि विपत्ति के पड़लो यानी कि विपत्ति में पड़ने के बाद भी उनका जो लगन पढ़ाई था, पढ़ाई बटले कम नहीं होलक। और पढ़ाई की तरफ से उनका इतना विपत्ति के बाद भी उनका क्या हुआ, लगन पढ़ाई की तरफ से कम नहीं हुआ। वो 1943 ईस्वी में मैट्रिक पास कर ले और वे 1943 ईस्वी में मैट्रिक पास किए। पाछे घर कर हालात और से बेरा रांची में आगे कर पढ़ाई ले कोनो साधन नहीं रहे। पाछे यानी कि बाद में घर का हालत भी ठीक नहीं था और उस टाइम से बेरा यानी कि उस समय रांची में आगे पढ़ने का कोई साधन भी नहीं था। चलते दादा गुमला में इनकम्बर स्टेट कर ऑफिस में किरानी कर काम शुरू कर लें। तो उसी के चलते क्या किया कि दादा का घर का भी हालत ठीक नहीं था और रांची में 10वीं के बाद पढ़ने का कोई साधन भी नहीं था, इसलिए दादा क्या किए, गुमला में इनकम्बर स्टेट का ऑफिस में एक क्लर्क का काम शुरू किए। फरवरी 1945 ईस्वी में दादा इनकम्बर स्टेट का नौकरी के छोड़ के कलेक्ट्री में प्रोबेशनर का नौकरी धर लें। तो फरवरी 1945 ईस्वी में दादा इनकम्बर स्टेट का नौकरी को छोड़ देते हैं और कलेक्ट्री में प्रोबेशनर का नौकरी धरला यानी कि पकड़ते हैं। दुई बछर पाछे, दुई बछर पाछे दिसंबर 1947 ईस्वी में दादा कर बिहा हांसी रानी संगे हो गलक। और 2 साल बाद, दो बछर पाछे यानी कि 2 साल बाद दिसंबर 1947 ईस्वी में दादा का ब्याह किससे हुआ, हांसी रानी के साथ हो गया। ई सब घर दूरा पर परिवार कर जंजाल रहतहों इनकर पढ़ाई कर खाखैंद कम नहीं होलक। ई सब घर दूरा पर परिवार कर जंजाल, ये घर दर, घर दरवाज़ा और परिवार फैमिली का जंजाल रहते हो, रहते हुए भी इनका पढ़ाई का खाखैंद यानी कि इनका पढ़ाई का जो भूख था वो कभी कम नहीं हुआ। और रांची में कॉलेज कर पढ़ाई शुरू होते ही ई आईकॉम में दाखिला ले लें। और जैसे ही रांची में के कॉलेज में पढ़ाई शुरू हुआ, रांची में कॉलेज का पढ़ाई शुरू हुआ तो ये आईकॉम में दाखिला ले लिए। 1953 ईस्वी में बीकॉम पास कर लें और 1953 ईस्वी में ये बीकॉम पास किए। फरवरी उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में प्रफुल्ल दा एन सी डी सी जेके एखन सी सी एल कहल जाएला, एन सी डी सी जिसको अभी सी सी एल कहा जाता है, 1965 ईस्वी में प्रफुल्ल दा एन सी डी सी जिसे अभी C C L central coalfield limited कहा जाता है में सहायक का नौकरी करे शुरू कर लें। बन गए दादा ओहे सी सी एल में बड़का ऑफिसर। और दादा उसी सी सी एल में क्या किए, बड़का ऑफिसर बन गए, बड़ा ऑफिसर बन गए। ई तो दादा कर एगो साधारण जिंदगी कर परिचय होलक। ये तो दादा का एक साधारण जिंदगी का परिचय हुआ। हमर ई पूछे से कि दादा तो साहित्य बटे का लखे सोझाले। मेरा ये पूछने से कि दादा आप साहित्य की तरफ का लखे यानी कि कैसे सोझाले यानी कि साहित्य की तरफ आप कैसे आगे बढ़े। ई बटे तोर मन का लखे लागलक और इस तरफ आपका मन किस तरह कैसे लगा साहित्य की ओर। दादा कहले बाबू हम शुरू से सरस्वती, चांद, हंस और कई गो पत्र पत्रिका पढ़त रही। दादा क्या बतलाते हैं कि बाबू हम शुरू से ही सरस्वती, चांद, हंस और कै कै ठो पत्रिका पत्र पत्रिका पढ़ते थे। पढ़ते पढ़ते हमार मन साहित्य दने लाग गलक और पढ़ते पढ़ते मेरा मन क्या हुआ, साहित्य की तरफ लग गया। दादा आगे कहला शरत चंद्र, प्रेमचंद्र मनक उपन्यास कहानी मन के पढ़ के हमार मन साहित्य बटे झुकलक। फिर दादा कहते हैं, आगे कहते हैं कि शरत चंद्र, प्रेमचंद्र मनक यानी कि उनका उपन्यास शरत चंद्र, प्रेमचंद सबका उपन्यास कहानी पढ़ के मेरा मन क्या हुआ, साहित्य की तरफ झुक गया।
दादा कर साहित्यिक जिंदगी कर प्रेरणा रहे हिंदी कर महान व्यंग्यकार रचनाकार श्री राधा कृष्ण। तो दादा का साहित्यिक जो जिंदगी था, साहित्यिक जिंदगी के प्रेरणा कौन थे? हिंदी के महान व्यंग्यकार रचनाकार श्री राधा कृष्ण जी थे। उनकर से दादा कर भेंट घाट होत रहे और उनसे दादा का क्या होता था? भेंट घाट होता था। उनकरे प्रेरणा से दादा लिखे शुरू कर ले और उन्हीं की प्रेरणा से दादा क्या किए? लिखने का शुरुआत किए। ऐसे इनकर भीतर कर कलाकार जब ये आठवां क्लास में पढ़त रहे सेहे घेरी अपन चमक दिखाए रहे। वैसे इनके अंदर का जो कलाकार था जब ये आठवीं क्लास में पढ़ते थे उसी समय सेहे घड़ी यानी कि उसी समय अपना चमक दिखा दिया था इनके अंदर का कलाकार। वो ई छोटे उम्र में जीवन समस्या नाव कर एगो रचना लिख रहे हैं। वो इस छोटी उम्र में ही आठवीं क्लास में क्या किए थे? जीवन समस्या नाम का एक रचना लिखे थे, जेकर मुख्य बात ई रहे, जिसका मुख्य बात क्या था? ये था कि एगो छुआ जे अपन माय संगे रहत रहे, एक दिन पतरा बटे खेलते खेलते गेलक और भुला गेलक। उसमें क्या लिखा हुआ था? जीवन समस्या में रचना था, उसमें मुख्य बात यही था कि एक बच्चा था जो अपने माँ के साथ रहता था, एक दिन पतरा यानी कि जंगल की तरफ खेलते खेलते गया और बच्चा क्या हो गया? वहीं पर गुम हो गया, भुला गया। ढेर बछर पाछे जब वो घर घुरलक तो उकर माय मर जा रहे। और बहुत साल बाद जब वह घर की तरफ लौटता है, घुरलक यानी कि लौटता है, तो उसकी माँ मर गई थी। वो उम्र में लिखल ई रचना मार्मिक रहे। उस उम्र में लिखा गया ये रचना बहुत ही मार्मिक था। उकर में माय कर कल्पना, छुआ कर विवेक कर सुपट वर्णन रहे। और उस, उसमें क्या था? माँ का कल्पना, बच्चे के लिए तड़पना, कल्पना और बच्चा का विवेक का सुपट वर्णन यानी कि बहुत ही अच्छा वर्णन किया था, किया गया था। रचना हिंदी में रहे और वो रचना किसमें था? हिंदी में था। जीवन समस्या जो रचना था वो हिंदी में था। nagpuri में प्रफुल्ल दा बादे लिखे शुरू कर लें और nagpuri में प्रफुल्ल दा क्या किए? बाद में लिखना शुरू किए। सन 1943 से 1948 ईस्वी कर बीच बहुत आत्ममंथन दादा कर लें। सन 1943 से 1948 ईस्वी के बीच में दादा क्या किए? बहुत ही आत्ममंथन किए। नतीजा ये होला कि इनका लिखे के भूख जोर से धरे लागलक। और नतीजा क्या हुआ कि इनका लिखने का जो भूख था वह बहुत ही जोर जोर पकड़ने लगा। दादा कर मुताबिक अच्छा लेखक कर रचना पढ़े लिखे के लिए बहुत प्रेरित करेला। दादा के मुताबिक अच्छा लेखक का जो रचना है वो पढ़ने लिखने के लिए लोगों को बहुत ही प्रेरित करता है। हम पूछली, अच्छा दादा ये बताओ कि आखिर तो nagpuri में लिखे काले शुरू कर ले। फिर मैं पूछता हूँ, मैं पूछने लगा उनसे कि अच्छा दादा ये तो बताइए कि आखिर आप nagpuri में लिखने का क्यों शुरू किए।
हिंदी या और भाषा में काले नहीं, हिंदी और और किसी भाषा में आप क्यों नहीं लिखना शुरू किए। दादा कर चेहरा में एगो अजब किस्म कर गर्व आत्मसम्मान कर भाव छाए गलक। दादा का चेहरा में एक अजीब किस्म का गर्व और आत्मसम्मान का आत्मसम्मान का भाव जो है छा गया। वो कह शुरू कर लें, यार बाबा माने पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी, कुंचू काका माने आनंद किशोर नंद तिवारी और कै ठो और आदमी मनक बैठकी जमवाड़ा में nagpuri गीत मन सुन के हमके ई भाखा कर सरसता सरलता तले बन टोंगरी में, पहले इतना सा देख लेते हैं कि वो कहना शुरू करते हैं कि यार बाबा, यार बाबा, बाबा किनको कहते थे? पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी, कुंचू काका यानी कि आनंद किशोर नंद तिवारी, जो कि उमेश नंद तिवारी जो इसको लिखे हैं उनके पिताजी थे, मैंने बताया था कुंचू काका उनको कहा जाता था। तो कुंचू काका और कै ठो और आदमी मन, और ऐसे ही कितने आदमियों के बैठकी जमवाड़ा में nagpuri गीत मन सुन के हमके ई भाषा का सरस, सरसता सरलता तले बन टोंगरी मन में चरवाहा मनक गावे बहुत प्रभावित कर ले। तो उनको क्या प्रभावित किया कि इन लोगों का और ऐसे ही लोगों के बैठकी जमवाड़ा में nagpuri गीत मन सुन सुनने के बाद इस भाषा का सरसता और सरलता, उसके अलावा टोंगरी मन यानी कि वही पहाड़ सब में चरवाहा मनक जो चराने वाला होता है उनका गाना उनको बहुत ही प्रभावित किया। कटिक रुक के भावुक स्वर में दादा कहलें, थोड़ा सा रुक, कटिक यानी कि थोड़ा सा रुक के भावुक होकर भावुक स्वर में दादा कहते हैं, बाबू जखन हम खूंटी में रही से घड़ी एगो पनेरा ठिन रोज पान खात रही। क्या कहते हैं भावुक दादा, थोड़ा सा रुक के भावुक स्वर में कहते हैं कि बाबू जखन यानी कि जब हम खूंटी में रहते थे उस समय एक पनेरा पान बनाने वाला के पास रोज पान खाते थे। एक दिन उकर दुकान बंद देख ली, एक दिन हम उसका दुकान को बंद देखते हैं, पता लागलक वो अपन देश चल गलक। क्या पता चलता है कि वह अपना देश चला गया, वो हियाँ कर रवै-, रहवैया नहीं रहे, वह यहाँ का रहने वाला नहीं था। वो अपन देश कर प्यार भाषा कर मोह कर चलते फिर वहीं चल गलक, जे देश से वो मार मीट कर चलते मार पीट कर चलते छोड़ दे रहे। क्या हुआ, वो आदमी वहाँ यहाँ का रहने वाला नहीं था, वह अपना देश का प्यार भाषा और वह उसका मोह के चलते क्या किया, फिर वहीं चला गया, अपना देश में चला गया, जहाँ से वह मार पीट के चलते छोड़ के भागा था उस जगह को, फिर से उसी जगह में चला गया। ये बात हमके बहुत प्रभावित करलक और यही बात हमको बहुत प्रभावित किया।
दादा बोलते बोलते तनिक रुकलें, सिगरेट सलगालें और कहे शुरू करलें। दादा बोलते बोलते थोड़ी थोड़ा सा रुके, तनिक यानी कि थोड़ा सा रुके, सिगरेट सलगाला यानी कि सिगरेट को जलाते हैं और कहे शुरू कर ले और कहना शुरू करते हैं। जे बेरा हम पढ़त रही से बेरा नागपुरिया लड़का मन के तनी बेवकूफ़ बुझल जात रहे। क्या कहते हैं कि जिस समय मैं पढ़ता था उस समय नागपुरिया यानी कि नागपुरिया लड़का लोग को तनी बेवकूफ़ बुझल यानी कि थोड़ा बेवकूफ़ समझा जाता था। बुझल यानी कि समझा, बेवकूफ़ समझा जाता था। नागपुरिया लड़काओ मन नागपुरी भाषा में गोठ बात नहीं करत रहे। और nagpuri का जो भी लड़का लोग थे वो लोग nagpuri भाषा में क्या करते थे, गोठ यानी कि बातचीत नहीं करते थे। हम सोचली हमें जे बोली ला, हमरे जे बोली ला गावी ला सेकर में का कमी है। तो हम सोचने लगे कि हम जो बोलते हैं और गाते हैं उसमें क्या कमी है। काले हमरे इकर में नी बोलू लिखूं, क्यों नहीं हम इसमें बोले और लिखें। ई दस में दादा लिखे निश्चयी अपन बोली भाखा कर। ई दशा में इसी हालत में क्या दादा लखे निश्चय हो, दादा लखे निश्चयी अपन बोली भाखा कर प्रेमी ई बात बोल सकत रहे, लिख सकत रहे और कर सकत रहे। तो भा क्या सोचने लगे दादा कि इस हालत में दादा निश्चयी हो गए और अपनी बोली भाषा प्रेम प्रेमी ये बात बोल सकते थे, लिख सकते थे और कह सकते थे। ये सब बात के कर के दिखा दिलें दादा प्रफुल्लदा। और ये सब कि हम अपनी भाषा में बोल सकते हैं, लिख सकते हैं और उससे प्यार कर सकते हैं, इन सभी बातों को क्या किए दादा करके दिखा दिए। कौन? दादा प्रफुल्ल कुमार राय जी। उनकर से जब हम पूछली दादा तोय तो ढेर सुंदर सुंदर कहानी कविता मने लिखिस। उनकर से यानी कि उनसे जब हम पूछते हैं कि दादा आप तो बहुत सारा ढेर सारा सुंदर सुंदर कहानी और कविता लिखे हैं, एखन तक अपन लिखल रचना में तोके कौन बेस लागेला, और अभी तक अपना लिखा हुआ रचना में आपको कौन अच्छा लगता है, बेस यानी कि अच्छा लगता है। दादा हंसलें और कहलें, दादा हंसते और कहते हैं अपन लिखल में हमके सब बेस लागेला। दादा कहते हैं कि अपना लिखा हुआ मुझे सभी रचना अच्छा लगता है। मुदा हमर जोर देल बाद उ कटिक सोच के कहलें, लेकिन मैं मुदा लेकिन हमार जोर देल यानी कि मेरा जोर देने के बाद वो थोड़ा सा सोचते हैं और कहते हैं एक चकता राउत कहानी हमके सबसे बेस बुझाएला। फिर क्या कहते हैं कि मेरा लिखा हुआ एक चौ एक चकता राउत जो है ये कहानी हमको बहुत ही अच्छा लगता है, बेस बुझाएला यानी कि अच्छा लगता है। ई कहानी ई कहानी एगो मनोवैज्ञानिक किस्म कर कहानी है के जेकर में एगो पुराना उमरगर आदमी दोसर बियाह करेला। इस कहा ये कहानी जो है एक मनोवैज्ञानिक किस्म का कहानी है जिसमें क्या होता है, एगो पुरना उमरगर यानी कि थोड़ा सा उम्र वाला आदमी, अधेड़ किस्म का आदमी क्या करता है, दूसरा शादी करता है। उस कहानी में इस, उसी का मनोवैज्ञानिक के बारे में बताया गया है। फिर पूछली, दादा कहानी लिखे में मूल बात का होवेला और एखन का nagpuri कहानी इकर भविष्य तोर विचार से का है। फिर मैं पूछता हूँ कि दादा कहानी लिखने का मुख्य बात क्या होता है, मुद यानी कि मुख्य बात क्या होता है, और एखन का nagpuri कहानी और इकर भविष्य तोर विचार से क्या है, और अभी का जो nagpuri कहानी है और इसका जो भविष्य है, आने वाला भविष्य है, आपके विचार से कैसा है, कैसा इसका भविष्य है। कटिक गंभीर होए के दादा कहे लागल, कहानी लिखे में दुई गो बात ध्यान रखे के चाहिए। थोड़ा गंभीर होके दादा कहने लगते हैं कि कहानी लिखने में दो तीन बातों का ध्यान रखना चाहिए। देखली, सुनली, गुनली, परखली, तले लिखली। देखे, सुने और उसको समझे और उसको परखे, तले यानी कि उसके बाद लिख ली, उसके बाद लिखे। क्या बताएं कि ध्यान रखना चाहिए कि पहले जो बात देखें, फिर सुने और उसको समझे, गुनली यानी कि समझे, फिर उस बात को परखें, तले यानी कि उसके बाद लिखने, लिखना है। ई होले कहानी विशेष छाप नहीं छोड़े। अगर ऐसा होने से कहानी विशेष छाप नहीं छोड़ता है, बस इतना ही काम करने से कहानी एक विशेष छाप नहीं छोड़ेगा। शैली, शब्द चयन, भाव प्रकाशन, इस सब बात में बहुत ध्यान चाहिए, देख चाहिए। तो उन सब बातों से ही केवल देखने, सुनने और समझने और परख लिए और लिख दिए तो इससे कहानी विशेष छाप नहीं छोड़ता है। शैली, लिखने का शैली, शब्दों का चयन और भाव प्रकाशन, इन सब बातों का बहुत ही ध्यान देना चाहिए। एखन हमरे में कुछ कमजोरी तो है, मुदा खास करके खूब पढ़े के चाहिए। अभी हम लोगों में कुछ कमजोरी तो है, लेकिन खास करके हम लोगों को खूब पढ़ना चाहिए, अध्ययन करे के चाहिए, खूब अध्ययन करना चाहिए। हम nagpuri रचना और रचनाकार मन के प्रति बहुत आशावादी हैं। हम nagpuri का जो रचना है और जो भी रचनाकार हैं उनके प्रति बहुत ही आशावादी हैं। इकर भविष्य उज्जवल है, nagpuri का भविष्य बहुत ही उज्जवल है। इकर क्षेत्र विस्तृत है और इसका क्षेत्र भी बहुत विस्तृत है। लगभग दुई करोड़ आबादी है हमरे कर, लगभग दो करोड़ आबादी है हम लोगों का, nagpuri बोलने वालों का। हमरे के शिक्षा, स्वतंत्रता और जनवादी परंपरा में ध्यान देवे के चाही। हम लोगों को शिक्षा, स्वतंत्र, स्वतंत्रता और जन आबादी परंपरा में ध्यान देना चाहिए। दादा सही मायने में कर्मयोगी हैं। दादा सही मायने में कर्मयोगी हैं। कर्म पर इनका बहुत आस्था है। कर्म पर इनके बहुत आस्था है, यानी कि काम पर इनको बहुत ही आस्था है, विश्वास है। दादा का जीवन दर्शन है जतना रुचलक और पचलक खाली। दादा का जीवन दर्शन क्या है? जितना रुचलक और पचलक खाली, मतलब जितना अच्छा लगा, स्वादिष्ट लगा, उतना खाएं और फिर पच गया उतना सा और फिर क्या हो गया, खाली हो गया।
काम बेरा राढ़ लखे काम करला, सुते बेरा मुर्दा लखे सुतली। काम के समय बहुत ही ज़्यादा राढ़ लखे यानी कि बहुत ही मेहनत से काम किए, मजबूती से काम किए और सुते सुतल बेरा मुर्दा लखे सोली। और सोने के समय क्या हुआ कि सब कुछ भूल के एकदम मुर्दा के जैसा सो गए, यानी कि काम के समय काम और बाकी समय में अपना हिसाब से चलते थे, आराम करते थे। और रीझ बेरा बौराल लखे, बौराल कहते हैं पागल हो जाना, तो और खुशी के समय क्या हो जाते थे, वो पागल हो जाते थे खुशी से। जागली तो एड़ी से चुंदी तक, और जब भी जागे, जब भी होश आया तो कैसा होश आया, एड़ी से सर का चांदी तक। क्या बोल रहे हैं, बहुत ही अच्छा यहाँ पर बात बताया गया है कि उनका जीवन दर्शन कैसा था कि जितना अच्छा लगा उतना खाए और जितना पचा उसके बाद वो खाली हो गया। काम बेरा बहुत ही, काम के समय में बहुत ही मेहनत से काम करते थे और सोने के समय मुर्दा के जैसा सो जाते थे, यानी कि सब कुछ भूल के सो जाते थे। खुशी के समय खुशी से पागल हो जाते थे और जब जागते थे होश आता था कि तो सर से लेकर पाँव तक उनको होश उनका आ जाता था। दादा के भगवान का प्रति विश्वास है, दादा को भगवान के प्रति भी बहुत ही विश्वास था। पूजा करे इनका रोज का नियम है और पूजा करना इनका रोज का नियम था। दादा का संदेश है हमरे ले कि मेहनत करे के चाहिए, अहंकार से बच के रहे के चाहिए। दादा का संदेश क्या है हम लोगों के लिए कि मेहनत करना चाहिए और अहंकार से बचना चाहिए, लगन से कोनो काम के करे के चाहिए और किसी भी काम को बहुत ही लगन से करना चाहिए और कर्तव्य कर दने सचेत रहना रहे के चाहिए और कर्तव्य की तरफ हमेशा ही सचेत रहना चाहिए। दादा कर खास आदत है किताब पढ़े और nagpuri कर विकास ले दिन रात काम करे। और दादा का खास आदत क्या है, किताब पढ़ना और nagpuri का विकास के लिए दिन रात काम करना। भगवान से हमरे यह अरज है कि दादा कर आशीर्वाद हमरे के हमेशा मिलते रहो। और भगवान से मैं हमारा क्या है, यही एक अर्ज है, आरजू है, विनती है कि दादा का जो आशीर्वाद है हमारे पर, मेरे पर हमेशा हमको मिलते रहे दादा का आशीर्वाद। तो यहाँ पर ये लेख ख़त्म होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching.